स्वागत है आपको मेरे इस चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे डेंगू बुखार का लक्षण क्या-क्या है, आखिर हमें कैसे पता चलेगा ये डेंगू बुखार है या नहीं। इसी संबंध में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, इसीलिए आपको लास्ट तक इस वीडियो को देखना है, बीच में स्किप नहीं करना है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप पहली बार मेरे चैनल gyan shivi पर आए हैं तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाती रहती हूँ। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में डेंगू बुखार के कारण क्या है, आखिर क्यों हमें डेंगू बुखार हो जाते हैं, इसका मेन कारण क्या है। संक्रमित व्यक्ति के आसपास रहने से आपको डेंगू बुखार नहीं हो सकता, इसके बजाय डेंगू बुखार मच्छर के काटने से फैलता है। जब संक्रमित मच्छर किसी अन्य व्यक्ति को काटता है तो वायरस उस व्यक्ति के रक्त प्रवाह में प्रवेश कर जाता है और संक्रमण का कारण बनता है। डेंगू बुखार का मेन कारण है मच्छर का काटना। डेंगू बुखार एक कष्टदायक रोग है, शरीर को दुर्बल करने वाला मच्छर जनित रोग है और जो लोग दूसरी बार डेंगू वायरस से संक्रमित हो जाते हैं उनमें गंभीर बीमारी विकसित होने का काफी अधिक जोखिम होता है। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे डेंगू बुखार के लक्षण आखिर क्या-क्या है। डेंगू बुखार का सबसे बड़ा लक्षण है तेज बुखार आना, शरीर पर दाने-दाने हो जाना, सिर दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द होना, अचानक तेज बुखार 105 डिग्री तक पहुंच जाना, गंभीर सिर में दर्द होना, आंखों के पीछे दर्द होना, थकान, जी मिचलाना, उल्टी आना, दस्त होना, त्वचा पर लाल चकत्ते जो बुखार आने के 2 से 5 दिन बाद दिखाई देते हैं, हल्का रक्त स्राव जैसे नाक से खून बहना, मसूड़ों से खून आना, गले में हल्का दर्द सा महसूस होना, मुंह के स्वाद खराब होना, सिर या मांसपेशियों में अत्यधिक मात्रा में दर्द होना, ठंड लगने के साथ अचानक तेज बुखार चढ़ना, ये सब कुछ डेंगू बुखार के लक्षण हैं। यदि आपको इनमें से कोई भी लक्षण नजर आते हैं या इसके अलावा भी और कोई लक्षण आते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाएं और अपने चेकअप कराएं। साथ ही अपने आसपास के जगहों को साफ करें, वहां पर गंदगी पानी जमा होने ना दे। यदि आपके आसपास बहुत सारे गंदगी है और आसपास के ठाव में पानी जमा हुआ है और वो पानी बहुत ही दूषित है तो, तो इस पानी में dengue machhar पनपने का खतरा बढ़ सकता है। इसीलिए अपने आसपास साफ सफाई में आपको ज़्यादा ध्यान देना होगा।